आप शबी का स्वागत हैं मेरे चैनल पर और फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में डिस्कुस करने वाले हैं यूपी डियलेट सेकंड सेमिस्टर वत्मार भारतिय समाज और प्रारमिक सिक्षा जिसमें हम पती लगू त्रिय प्रसन आज से स्टार्ट कर रहे हैं अगर आपने इसके पहले जितने भी अबजेक्व टैप क्योश्टन थे हमने पार्ट वन पार्ट व्पार्ट थी में पूरा कवर कर दिया जो कि दिर सोल से ज्यादा क्योश्टन थे ठीक है और उसी में से आपके क्योश्टन पूचे जाएंगे तो आप बहुत ही बहतरीन तर जत्सक्राइब कहा है यह कथन ने प्रेटू का है इन्होंने जो चाहर्ट मेन दिया है जर्मने प्रेस एक्राइब महर्शि ब्िहास की साहर 5 कि एक्यानै जाती हों यह पर सब्सक्राइब पहें और कहुटुर, तो महर्सी बीड्य ब्यास का कथन है यह जितने भी इंप्पोटेंट कथना है इसुतों यार्सीं ब्यास ने सिक्चा की विषय में क्या इस्ट्रेट्मेंट डिया है इन offers भी ओनना कई दिया कि ग्यान जीवन का दिखदर्सण ढें करता जब शक्त्यकिमार्गत के दिशा नहीं दिखाता बलकि वो आपको चलना, बोना, किस तरीकेसे लोगों श्रेपवार करना है, किस तरीकेसे समाज में रहना है, ये जो हमें प्राप्ति होती है, सिख्षा के दौरा ही होती जो इस्टेट्ट्मेंट दिया है, वो महर्षी बेद्व्यास निजी ने दिया है अगरा जो क्योशन है की सिक्षा सास्त्री टी रेमेंट के अनुशार सिक्षा की परिभाशा क्या है तो यहाँ पर जो रेमेंट निजी है इनके अनुशार सिक्षा की जो परिभाशा होती है सिक्षा विकाश को वह क्रम है जो बाल्या अवस्ता से परिपक्वा अवस्ता तक चलता है जिसमें मनुश्य अपने अवशक्ता अनुशा धीरे धीरे बहुत शमाजिक और अध्यात्मिक वातावरण के अनकुल बना लेता है देखा यहनी प्रिमात की सिक्षा है। इभी समयिद्र ये समय इनक अपने बाल्या वस्ता से लिकाश को बेकश्ता और इसक्षा,firमणा प्रिपक्वा से मनुशा क्रम सबतान में अवस्ता वाता है करता है या उसके उस मातावरण के अनुपूल बनाता है यह जो इस्टेटमेंट है यह रेमंट जी का है तीन हमने इस्टेटमेंट देखा और पहला प्लेटो के अनुशार प्लेटो ने क्या बोला है कि अग्यान होना जो है जन्म लेने से आपके शक्ते हो कि उन्होंने सिंपल अगर हम कहें उन्होंने बोला कि अगर आप जन्म लेते हो तो सिक्षित होना चाहिए अगर आप अग्यान ही हो तो आपको जन्म ही नहीं लेना चाहिए तो यह जो किस के अनुशारे तो प्लेटो के एनूशारे, उसी प्लेकार से ब्यास जी क्या जो ब्यास जी है, उनके मसले सिक्षा के परिवाशा ये है कि सिक्षा आप को शत्य का दिखदर्सी नहीं करता, बल्कि एक ब्यक्षी को बोलना, चलना, किस तरह के साब समाज में रहेश रकते हो, वो उसके बारे में शिखाता है फिर रेमंट जी आएं उन्होंने क्या इस्टेट्मण दिया उन्होंने ये बोला कि जो सिख्छा का एक जो क्रमबद जो होता है बाले अवस्ता से कह सकते हो परिपकवा आवस्ता तक चलता रहता है जिसने एक ब्यक्ती अपने आवस्षक्ता जो भी उसकी जरूरत है ठीक है जो भी उसका जैसा वाता वरड़ है उश्री के अनुशार वो अपने आपको ढालता है या उश्री के अन्पूल बनने का प्रयाश करता है तो आज हो अपकी यह तीनों स्ट्रेट्मेंट बहुत ही सिंपल लांगेज में आप सभी को बता दिया आप सिख्चा ग्राड कर लेओं तो इसका एक एम्स है कि हाँ आप टीचर बनोगे जब तक उद्देश ही नहीं रहता है अम्स नहीं होता है तब तक आप परयाश उसमें कह शक्त हो ध्यान परोप नहीं करते हो ठीक है तो यहाँ पर सिख्चा का उद्देश है कि क्या जो है कि हाँ मैं ऐसा बन सकता हूँ और मैं ऐसा बनने का प्रयास जरूर करूँगा तो यह क्या है यह उद्देश है एक पूरव दर्शित लच्च है किसी क्रिया को शंचालित करता है अथ्वा बेवहार को प्रेवित करता है अगला जो केशन है कि स्वस्थ मन्से में स्व जो है कि ज्यान ही श्वर्ग तक उडान में पंखों का आधार यहार कथन किसका देखिए यह सेक्सपियर जी का कथन है सेक्सपियर में क्या बोला है कि अगर आप के पास ज्यान है ठीक है तो आप श्वागी की तरफ जा सकते हो और अगर आपके पास ज्यान नहीं है तो जितित्महोदेजी है। cafe अगर आपके पास घ्यान है तो अच्वर्ग तक की उड़ान में पंखो का आधार है। अगर आप स्वर्ग में जाना चाहते हों तो उतका ब्च क्या होता है तो ग्यानी होता है और हो यह statement मस्तिस्क और आत्मा ठिक सरीर मस्तिस्क और आत्मा क्योंकि अगर यही एक व्यक्त में तीनों भी नहीं रहेंगे तो व्यक्त कहां से कहां जाएगा और वो सज्यू कैसे हुआ तो सरीर, मस्तिस्क और आत्मा इन तीनों का उजिद समंझ ज़र्ष ये पूर्ड मिस्रण पूर्ड मनुश्य की निर्माड के लिए आवश्यक है और सिक्षा की सच्ची व्योस्ता का आधार है क्या? तो सरीर, मस्तिस्क और आत्मा जब तक इन तीनों का बहुत ही अच्छे ढंग से समंज़स ये पूर्ण मिस्टर नहीं हो सकता तब तक एक अप्तियाश रखते हो कि एक पूर्ण मनुश्य जो है अभी प्रिपेर नहीं है तो ये तीनों का होना बहुत जादा सामिल बहुत जादा एहम रोल होता है ठीक है त शामहुविक होता है तो यानि आत्माभी व्यक्ति मतलब क्या होता है तो शीक्षर के व्यक्ति के Yukon समय धेश हो जाता है शेम हो मिंसके मतलब क्या होता है दिखिए अभिव्यक्ति मतलब क्या होता है किसी के सामने अपना point रखना जो भी आपका भाव है जो भी आप कहना चाहते हो जो भी आप सोच रहे हो उसको क्या यानि अपना point रखते हो उसको क्या बोलते है अभिव्यक्ति आत्मा अभिव्यक्ति यानि जो भी आपका अभिव करना होता है यह होता है सिग्षा का व्यक्तित अधेश है का संगुचित आर्थ हो जाता है बालक के शक्तियों का सरवांगिर दिक्राश करना घृष भीस्ट voz जो होता है जैसे कि अप्चारिक स्थान पर एक निस्टित वातावरर में पढ़ते हैं तो उप्चारिक होता है और जो अनप्चारिक होता है झाल करते हो तो ऑनप्चारिक स्था निस्टित ऌपी होता है आपि सब्सक्रावर में कि माल परेखें लगार में तो उप्चार आहिना जो की अभी लेगोर्या का विजिआंति है इसके लिए कोई एक निश्चित अस्थान नहीं होता है, इसके लिए कोई एक निश्चित वातावरण नहीं होता है, इसके लिए एक निश्चित टाइम नहीं होता है, इसके लिए एक निश्चित टीचर नहीं होता है, कि नहीं आप उन्हीं टीचर से पढ़ेंगे ये कुझे दर्ध और ब्याहपकर्थ है कि अगला क्यों दूरस्ट जिक्षा के कितने घटक यह सब्याथ थर्षें регाट कि अ या online education भी कैस रखते हों तो यह दुरुफ्त सिक्षा के घटक है जिसको आप याद कर लिजेगा मुक्त सिक्षा, मुक्त अधियम और पत्रचार सिक्षा अब देखिए अगला question है कि पत्रचार सिक्षा का माधियम क्या है किसका घटक है तो यह दुरुफ्त सिक्षा का घटक है पत्रचार सिक्षा का माधियम क्या है तो पत्रचार सिक्षा का माधियम मूत्रित सिक्षा प्रडाली है जो डाक के माधियम से विद्यार्थियों को प् माध्यम मुद्रिज्स目्षा प्रडाली है जो की समय् हुए धाक के माध्यम से विवर्ध्यार्थों को प्रेशित या श्रंड किया जाता है सेंडर یा प्रेशक अगला जो क्योस्टेन है कि वैदीक कालिन सिख्च्छा से क्या अतात पर है या जो वैदीक कालिन की सिख्च्छा ती इसका डिस्टेशन क्या होगा तो विद पर अधारी वैद कiking किसका तो वैधिक कलिन शिक्छा से वेदिक पर अधारिक सिक्छा गुरू के घर यह प्राप्त की जाने वाली सिक्छा को में बैदिक कलिन शिक्छा कें नहीं रिखते हो प्रेसने की वेद की प्रकार आप सभी को यह आंसर देना है कि किस से गयांतरी मंतर लिया गया है इसका आप शबी को करना है अगला जो प्रस्ट है कि साब इद्या या बिमुक्ते का क्या अर्थ होता है शिंपल इसका अर्थ होता है ऐसा ग्यान जो उसे जीवन संचार के मुँख्ति प्राप्त करने में शमर्थ बना शके साब इद्या या बिमुक्ते बहुत अच्छा है आप उसको याद भी कर सकते हो समस्वित में कोई प्रॉबलम नहीं है साब इद्या या बिमुक्ते का जो अर्थ होता है ऐसा ग्यान जो उसे जीवन संचार के मुँख्ति से प्राप्त करने में समर्थ बना शके यानि जो भी संसार का मोह है उसे मुक्ती पाने के लिए उसके समर्थ बना सेके उसे ऐसा ग्यान चाहिए साविद्या या बिमुक्त है अगला जो प्रसने की प्राचीन भारतिय सिक्षा प्रडाली को गुरुकुल सिक्षा क्यों कहा जाता है अगला प्रसने के प्राचीन काल में एक बिमुक्त के ग्याता को क्या कहते है तो प्राचीन काल में एक बेद के ग्याता को हम अशनातक कहते थे ठीक है अगला जो प्राचीन काल में दो बेद के ग्याता को क्या कहते है बहुत ज़्यादा महत्यपूर ये प्रसने देखिए आप से भी को अशनातक याद रखना है वशु याद रखना है रुद्र याद रखना है और अधित्य यह अगर पांचों याद कर लेगे तो बहुत ज्यादा महत्यपोड है क्योंकि इससे रिलेट करके प्रशना आते हैं देखिए अगर कोई एक बेद का ग्याता हो जाता है तो उसको हम असनात्त कहते हैं दो बेद का ग्याता हो जाता है तो उसको हम वशु कहते हैं तीन बेद का ग्याता हो जाता है तो उसको हम रुद्र कहते हैं चार बेद का ग्याता हो जाता है तो उसको हम आधित्य कहते हैं तो यह नाम बहुत जादा महत्यपोड है इसको याद कर नेजएगा देख सकते हो प् क्या होगा ठीक है अशनात्तक वश्व रूद्र और आपका आदित के अगला जो पैसने की चार वैदिक सिक्षा में पांच वर्थी आवस्था पूर्ड करने के बाद जब गुरुकुल में परविश लेता था तब कौन सा संस्कार किया जाता था यानि वैदिक सिक्षा में ज तो वैदिक में कहा रहा है देखिए जैसे कि आपने प्रवज्य संसकार पढ़ा था बुद्ध कालें में लेकिन यहां पर वैदिक सिक्षा यानि यहां पर चूड़ा कर्म संसकार होता है ठीक है चूड़ा कर्म संसकार किया जाता था अगला प्रसने की गुरुकुल में पर जब उपनियार्थ सुस्क्राइड करने जाते तो क्या तो उपनियार्थ संस्कार कि गुरू के पास ले जाना नेक्ट प्रूंज लिएसराएड़ार्थ जीवन की शंति पर निक्त प्रति क्या प्रति पर बिद्गर क्या भनवार्थ Ο स्क्षा ग्रहाड कर लेते हैं तो खौन सर्षा कर या जता है तो शमा वर्त अवरतन सर्षार होता है अग्लर समस्ट का प्रस्ट की डाक्टर आर रके मुखर जीए बहुत सथा के बिसटे में क्या कहा हैлем सब्सक्ड़ आपसे भी किस साथ एक Quesnian पोषते हैं, यह दो Quesnian पोषते हैं, यह statement किस का है कि, सिख्षा से केवल आप, या कह सकते हो, आपको दिसा या मार्ग दर्सन ही नहीं मिलता, बलकि बोलने, चल ले, और समाज में रहने कि इस किस तरीके से रहा जाता है, इसके बारे में भी घ्य नांतावत्त होता हैं यह किसका स्टाइट्मेंट है सकते हम अगर आप लिएका को सीकषित रहना सब्सक्राइब से ठिखोपी में साथ लो principe अगर आप ऑगराथ सिंपम्त कहें कि ao अगर कमेंट्स बॉक्स में करना है तो फ्रेंट्स ये दो और बहुत एजी है तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंट्स में तरो को जरूर से हर किजी थैंक्स वर वचिंग टेक कियर एंड बेश्ट अफ लक